जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ CLASS 10TH का मैथ्स का जो है EX.8.4, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 का 6, ठीक है ना दोस्तों। देखिए क्या कह रहा है कि prove that root under 1 plus sine theta upon 1 minus sine theta equal to क्या सिद्ध करना है, sec theta plus tan theta, है ना। तो देखिए इसको आप सॉल्व करते हैं, रूट अंडर है ना, लिखते हैं root under 1 plus sine theta बट्टे 1 माइनस का साइन थीटा, है ना दोस्तों। तो क्या करेंगे, ये जो है आपका माइनस है ना, ये इसको अंश कहते हैं, इसको हर कहते हैं, ये न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर है। तो देखिए हर का क्या करेंगे, परिमीकरण कर देते हैं ना। देखिए यहाँ पे माइनस है ना, तो चिन्ह बदल देंगे, क्या हो जाएगा, माइनस का plus 1 plus sine theta, और नीचे भी क्या होगा दोस्तों, वही होगा 1 प्लस साइन थीटा, ठीक है। अब देखिए 1 plus sine theta into 1 plus sine theta क्या हो जाएगा हमारा, 1 प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर हो जाएगा, है ना। दो ठो है 1 प्लस साइन थीटा और 1 प्लस साइन थीटा दो ठो है ना, इसका होल स्क्वायर चढ़ जाएगा। और नीचे क्या होगा, देखिए एक ठो है आपका 1 minus sine theta 1 plus sine theta, क्या हो जाएगा, A square minus B square आ जाएगा, है ना, यानी कि 1 minus sine square theta root under में, ठीक है। अब देखिए इसका क्या हो जाएगा, 1 प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर, और देखिए 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाता है, कॉस स्क्वायर थीटा हो जाता है। Cos square theta plus sine square theta बराबर क्या होता है, एक होता है। तो आपका अगर कॉस, ए, साइन स्क्वायर उधर चला जाएगा तो 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, तो sine, 1 minus sine square theta के क्या रख देंगे, कॉस स्क्वायर थीटा, है ना। ये चलिए रूट में चढ़ा देते हैं पूरा। अब देखिए 1 प्लस साइन थीटा दो बार है और कॉस स्क्वायर थीटा भी दो बार है, तो रूट से जब बाहर लाएंगे ना तो यह हमारा हो जाएगा कितना, 1 प्लस साइन थीटा दो गो है ना, तो ये हो जाएगा कितना, 1 प्लस साइन थीटा और बट्टे में हमारा क्या हो जाएगा, cos square theta, cos theta गुने कॉस थीटा है तो इसका सिर्फ निकल जाएगा कितना, स्क्वायर रूट निकल जाएगा कॉस थीटा, है ना। अब देखिए ये 1 बाई कॉस थीटा हो जाएगा और ये साइन मतलब 1 प्लस साइन थीटा ये कॉस को डिवाइड कर रहा है, तो लिख सकते हैं इसको 1 बाई कॉस थीटा और लिख सकते हैं क्या, sine theta by cos theta लिख सकते हैं ना। तो आप बताइए कि 1 बाई कॉस थीटा क्या होता है, 1 बाई कॉस थीटा को हम लोग लिखते हैं सेक थीटा, सेक थीटा लिखते हैं, और साइन थीटा बटा कॉस थीटा, ठीक है, क्या हो जाता है हमारा cot theta, sorry sine theta by cos theta क्या हो जाता है हमारा, टेन थीटा हो जाता है, ठीक है ना, टेन थीटा हो जाता है।
Tan theta. तो देखिए दोस्तों हमारा यहाँ से एल एच एस दिया हुआ था root under one plus sine theta upon one minus sine theta बराबर, और सिद्ध क्या करना था, sec theta plus tan theta. तो हम देखिए क्या किए, सबसे पहले जो किए रूट अंडर लिखे वन प्लस साइन थीटा बटा वन माइनस साइन थीटा। अब नीचे जो हर है, हर का क्या करेंगे, परिमेयकरण कर दिए है ना, वन प्लस साइन थीटा बटा वन प्लस साइन थीटा, ये चिन्ह जो है माइनस है तो प्लस हो जाएगा ऊपर नीचे, ठीक है ना। अब देखिए वन प्लस साइन थीटा और वन प्लस साइन थीटा तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, one plus sine theta square हो गया। और ये देखिए A plus B A minus B into A plus B के फॉर्म में दिया हुआ है, तो A square minus B square हो गया, तो एक का स्क्वायर करेंगे चाहे कुछ भी करेंगे तो एक ही होगा, एक का पावर जो भी रहेगा तो एक वन हो गया, और साइन का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा हो गया। अब देखिए वन प्लस साइन थीटा यहाँ उतार दिए और वन माइनस साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या कर दिए, कॉस स्क्वायर थीटा, है ना। ये कॉस स्क्वायर थीटा कहाँ से आया, आप जानते होंगे कि cos square theta plus sine square theta बराबर फॉर्मूला क्या होता है, वन होता है, होता है ना। तो ये जो है आपका साइन स्क्वायर उधर चला गया तो क्या बच गया हमारा कॉस स्क्वायर थीटा। जब साइन स्क्वायर उधर चला जाएगा तो क्या होगा, one minus sine square theta हो जाएगा। तो अब समझें कि one minus sine square theta की जगह क्या रख दिया हम, one minus sine square theta की जगह क्या रख दिए, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब देखिए रूट अंडर से हम बाहर करेंगे one plus sine square theta, ये दो बार है, one plus sine theta into one plus sine theta, तो रूट के अंदर से बाहर आएगा तो क्या होगा, एक हो जाएगा वन प्लस साइन थीटा, और ये कॉस स्क्वायर थीटा भी तो दो ठो है, तो cos theta into cos theta, root के अंदर से क्या आता है, कॉमन दो में से एक निकलता है, कॉस थीटा हो गया। अब देखिए वन प्लस साइन थीटा ये जो है कॉस को डिवाइड कर रहा है तो लिख सकते हैं वन बाई कॉस थीटा लिख सकते हैं, और ये साइन थीटा बटा कॉस थीटा लिख सकते हैं, तो वन बाई कॉस थीटा बराबर क्या होता है हमारा सेक थीटा होता है, और साइन थीटा बटा कॉस थीटा क्या होता है हमारा टेन थीटा होता है। तो देखिए ये हमारा आर एच एस आ गया है ना, ये आ गया आपका आर एच एस जो कि हमको प्रूव करना था, यहाँ प्रूव्ड हो चुका है दोस्तों, ठीक है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा, ठीक है दोस्तों। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे दोस्तों और लाइक करें, और हमारा आज का ये वीडियो आपको कैसा कैसा लगा अपने कमेंट बॉक्स में अपनी सलाह राय जरूर दीजिएगा, ठीक है। और आपको किस तरह का वीडियो पसंद है और किस तरह के कंटेंट मैं आपके लिए अवेलेबल करवा सकता हूँ अपने कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है दोस्तों।